Uh, सबसे पहले आप लोग को एटलीस्ट आपको दो से तीन स्टेट चुनने चाहिए। अगर आप अगले साल देंगे एग्ज़ाम तो एक दो स्टेट काफ़ी हैं, बट दो स्टेट रहना एडवाइजेबल रहता है, कम से कम एक से तो ज़्यादा हो, क्योंकि कभी वैकेंसीज कम आ जाएं, वैकेंसीज रिलीज ना हो, बहुत सारे अनप्रिडिक्टेबल चीज़ें हो जाती हैं। You might just have a bad day on the day of the prelims. तो एक से ज़्यादा स्टेट तो मैनेजेबल है। हम्म। तो आप चूज़ कर लीजिए कि कौन से दो स्टेट्स आपको कम से कम देने हैं, तीन है तो तीन भी। ओके, सो स्टेप वन है कि हमें शॉर्टलिस्ट करना है। स्टेप टू क्या रहेगा, अब हमें इन्फॉर्म तरीके से we have to prepare a integrated syllabus, सारे स्टेट्स का मिला के एक यूनिफॉर्म सिलेबस। बट इसमें तीन स्टेट से ज़्यादा मिलाएंगे तो खिचड़ी बन जाएगी। आपका स्टडी टाइम जो है वो फाइव थाउजेंड क्वालिटी आवर्स से ज़्यादा बढ़ के सिक्स सेवन थाउजेंड आवर्स पे जा सकता है और कंफ्यूज होने का बहुत ज़्यादा, अ, ये है, बहुत ज़्यादा चांस है। तो आप पहले दो से तीन स्टेप्स पर ही फोकस करिए। अगर आपको लगता है कि वहाँ पर आप मास्टरी कर पा रहे हैं जल्दी जल्दी, स्पेशली लोकल लॉज के सेगमेंट की, तो आप सोच सकते हैं कि how do we prepare for more states, but for the moment it should not be necessary. Okay, सबसे पहले now what I am gonna help you with is कि हिंदी बेल्ट के कौन से स्टेट्स हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको हिंदी या इंग्लिश लैंग्वेजेस में आपको हिंदी कॉमन रहेगी, इंग्लिश कॉमन रहेगी, ट्रांसलेशंस कराए का काम भी हो सकता है जो लैंग्वेज पेपर होता है, और बाकी नई चीज़ें आपको ऐसे समझना नहीं पड़ेगा फिर। तो लैंग्वेज वाइज हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, दिल्ली, राजस्थान, मध्य प्रदेश, बिहार, उत्तर प्रदेश, ये हैं हिंदी बेल्ट वाले स्टेट्स। ओके, सो आप लोग लिस्ट यूज़ कर सकते हैं ये online. If you all are making notes, I'll hold this slide up. So if you want to add one or two more states, जैसे किसी ने यूपी बोला तो आपको एक और स्टेट ऐड करना है तो अभी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि इससे आपका क्लियर प्लान बनता चला जाएगा कि कहाँ कहाँ के लिए प्रिपेयर करना है। फिर रीजनल लैंग्वेजेस कौन कौन से स्टेट्स में आपको ज़रूरी है सीखनी, ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसके बेसिस पर आपको डिसाइड करना होगा कि वो स्टेट आप अटेम्प्ट देंगे तो रीजनल लैंग्वेज सीखेंगे और नहीं देंगे तो नहीं सीखेंगे। एक से ज़्यादा रीजनल लैंग्वेज सीखना तो बहुत ही इनएडवाइजेबल है। In fact even one regional language you may not want to learn unless it is your home state. Home state की है तो फिर आप सीखना चाहेंगे, वरना you will not want to learn. ठीक है, तो कौन सी आपकी रीजनल लैंग्वेज हुई वो आपको चूज करना है। रीजनल लैंग्वेज स्टेट में आप कौन से, आ, कौन से स्टेट्स में, इंपॉर्टेंट स्टेट्स में ज़रूरी है, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, वेस्ट बंगाल, केरला, Andhra Pradesh, Gujarat, Punjab. State specific कौन से हैं? ये है national laws, all India valid हैं, लेकिन किसी किसी स्टेट में ही टेस्ट किया जाता है एग्जाम के अंदर, और उनके नाम हैं जैसे कि पार्टनरशिप एक्ट पाँच स्टेट में आता है। अब आप अगर इस स्टेट में कर रहे हैं तो आपको जब शुरू में प्लानिंग करेंगे इंटीग्रेटेड सिलेबस की, तब आप मेजर माइनर सब्जेक्ट्स का लिस्ट बनाते हैं। मैं ट्रेलो पे दिखाऊँगा कैसे करते हैं। उस समय आपको ये प्लॉट करना होगा पहले से। हाँ, protection of women from domestic violence act चार स्टेट्स में है, राजस्थान, गुजरात, तमिलनाडु, केरला। प्रोबेशन ऑफ, अब ये देखिए कॉमन है, राजस्थान, तमिलनाडु, राजस्थान, गुजरात, केरला, तमिलनाडु, राजस्थान, गुजरात, केरला, तमिलनाडु, राजस्थान, यहाँ नहीं है। पार्टनरशिप एक्ट कॉमन नहीं है, but protection of women from domestic violence act, probation of offenders act, juvenile justice act, ये कॉमन है इन चार स्टेट्स के लिए। फिर S C and S T prevention of atrocities act दो ही स्टेट्स में इंपॉर्टेंट है। Indian forest and wild life protection act दो स्टेट्स में इंपॉर्टेंट है। जूरिस्प्रूडेंस का लिमिटेड स्टेट्स में तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, झारखंड, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा। सेल ऑफ गुड्स एक्ट का हो गया। मोटर व्हीकल्स एक्ट तमिलनाडु में, तब हम इसको देखेंगे ऐसे करना है। लॉ ऑफ टॉर्ट्स, ये अभी देखिए कोई भी लोकल लॉ नहीं है, बट सर्टेन स्टेट्स में लॉ का सिलेबस वेरी कर रहा है एग्जाम के लिए। तो लॉ ऑफ टॉर्ट्स कुछ ही स्टेट्स में है, रजिस्ट्रेशन एक्ट कुछ स्टेट्स में है, arbitration conciliation act Bihar, Jharkhand, Tamil Nadu तीन स्टेट्स में। इसमें अमेंडमेंट भी याद करना होगा, स्टैट्यूटरी अमेंडमेंट जितने हैं 2015, 2019, ये आपको याद होने चाहिए। Trust and equity 30 hours, interpretation of statutes Rajasthan और तमिलनाडु में। तो प्रॉब्लम क्या होता है ना, जब हम बहुत सारे स्टेट्स के लिए करते हैं तो सिलेबस में खो जाते हैं, हमें वो नहीं करना, इसलिए स्टेप 1 में हम सारा प्लॉट करेंगे पहले ट्रेलो पर। ओके, ये रिविजिट हो गया ये वाला एक्ट। नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स एक्ट के स्टेट्स भी विजिट हो गए हैं। इंडियन स्टैम्प एक्ट तीन जगह रिलेवेंट है, हिमाचल प्रदेश, तमिलनाडु, केरला। अब स्टेट स्पेसिफिक लोग, स्टेट स्पेसिफिक में क्या है ना, इसमें land revenue, rent control, accommodation, excise act, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लगभग 100 घंटे पर स्टेट इस चीज पे होगा, एक्सेप्ट फॉर हिमाचल प्रदेश में जैसे क्रिमिनल लॉ पेपर में कुछ स्पेसिफिक एक्ट्स हैं, forest act, wild life protection act. बाकी लोकल लॉज हुए excise act, H, Himachal Pradesh courts act, Himachal Pradesh urban rent control act. UP में लोकल लॉज कौन से हुए? Zamindari land reforms, urban buildings, municipalities act, Panchayati Raj act, consolidation of holdings act. तो इसमें अब आप देख रहे हैं कि ज़्यादा एक्ट्स हैं, बट एक चीज़ आपको देखना है कि कॉमन कौन सी चीज़ें हैं। जैसे अगर दो स्टेट्स में रेंट कंट्रोल एक्ट है तो आपको वो याद करने में आसानी होगी। म्यूनिसिपैलिटीज एक्ट तो अलग है, पंचायती राज एक्ट अलग है, but if wherever you can find common name of act across multiple states, it will be easier for you to learn. Okay, अब उत्तराखंड में जैसे यूपी जमींदारी एंड लैंड रिफॉर्म्स एक्ट है, हरियाणा में Punjab courts act as applicable to Haryana, urban rent control. तो अब ये रेंट कंट्रोल जो है हरियाणा का, आपको आप कंपेयर कर पाएंगे। दिल्ली में अगर रेंट कंट्रोल आएगा तो आप दिल्ली से ये कंपेयर कर पाएंगे क्योंकि पैरामीटर्स सिमिलर होंगे, उसका वैल्यू अलग होगा। पंजाब में जैसे urban rent restriction act, okay, फिर कोर्ट्स एक्ट आपने देखा, पंजाब कोर्ट्स एक्ट है, और हिमाचल प्रदेश, हरियाणा में भी पंजाब कोर्ट्स एक्ट है, हिमाचल प्रदेश में भी था एचपी कोर्ट्स एक्ट, यहाँ पर रेंट कंट्रोल एक्ट है। तो इनमें आपको हमेशा कोर्ट्स एक्ट किसी भी स्टेट के आप मल्टीपल स्टेट्स के देखेंगे तो पैटर्न्स दिखेंगे आपको। तो अगर आप मल्टीपल स्टेट्स के लिए तैयारी कर रहे हैं और उनके लोकल लॉज, कंबाइंड आपको लोकल लॉज में सिमिलर नाम है तो साथ पढ़िएगा। बताऊं क्यों? क्योंकि अगर आप पहला लोकल लॉ नहीं समझ पा रहे हैं तो दूसरे को देखकर आपको कॉमन चीज आइडेंटिफाई होने से कॉन्सेप्ट का क्लैरिटी होने का ज़्यादा चांस है। तो दो से तीन लॉ आप अगर आप सामने रख रहे हैं जो पैरिटी वाले हैं या जो एक साथ ऐड होते हैं, तो उससे आपको पढ़ाई में फ़ायदा होगा। गुजरात में अब जैसे जहाँ जहाँ कोर्ट फीस एक्ट लग रहा है वहाँ पर आपको अगेन स्टेट अमेंडमेंट्स है या स्टेट वर्जन है एक्ट का, बट आप साथ रख के पढ़ाई कर सकते हैं उसकी। पीसीपीएनडीटी एक्ट तो जेन यूनिफॉर्म है इंडिया में, स्टेट अमेंडमेंट्स रहेगा तो वो अलग बात है। Registration of births and deaths act, अब Bihar again arbitration conciliation act में इंपॉर्टेंट है। छत्तीसगढ़ में again rent control, court fees, court fees अब ये खाली स्टेट स्पेसिफिक हो जाएगी तो वो आप फीस कितनी है, स्टेट स्पेसिफिक एक्सेप्शंस कितने हैं, वो आप लास्ट मिनट भी रिवाइज कर सकते हैं, एक बार आप पहले से समझ गए हैं तो ओके, और आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कर ली होनी चाहिए। एक्साइज एक्ट हर स्टेट में के में आपको पैरिटी दिखेगा फिर से। यहाँ पर जैसे एपी गेमिंग एक्ट है, अभी एक और जगह आपने गेमिंग एक्ट देखा था, हरियाणा या कहाँ का था, गुजरात का था, गुजरात का है प्रिवेंशन ऑफ गैम्बलिंग एक्ट, इनमें आपको पैरिटी दिखेगा, एपी गेमिंग एक्ट में कुछ सिमिलैरिटी दिखेगा। Excise act will be similar, ये बहुत इंपॉर्टेंट है तैयारी के लिए, ये लोग नहीं करते हैं। जनरल नॉलेज का थोड़ा सा ब्रेक डाउन दे रहा हूँ क्योंकि जनरल नॉलेज के भी बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं, स्टेट टू स्टेट कुछ सेगमेंट्स वेरी कर जाते हैं। जैसे आप देखिए करंट अफेयर्स हैं बहुत सारे स्टेट्स में, वन आवर डेली करेंगे तो 360 घंटे लगेगा। स्टैटिक जी के जो है वो यूपी और बिहार में है, कंप्यूटर नॉलेज कुछ स्टेट्स में है, तो उनका आप अगर जीके का एमसीक्यू देखेंगे पास्ट ईयर पेपर में तो आपको कुछ अलग-अलग सवाल दिखाई पड़ेंगे जो बाकी पेपर्स में नहीं है क्योंकि वो कंप्यूटर नॉलेज से आ रहे हैं। अब आप जीके के प्रोविजन, जीके के सेक्शन में ही आपको केस लॉ वगैरह, लैटिन टर्म्स दिख रहे हैं, legal बुक्स के बारे में दिख रहा है, तो वो आपको किसी किसी स्टेट्स में दिखेगा। Latest case laws, Latin terms and maxims, information on legal authors. तो ये थोड़ा सा कस्टमाइज्ड है judiciary जीके, मतलब इसको मैं क्या बोलूँगा, legal जीके बोल सकते हैं, judiciary जीके बोल सकते हैं। It's not the regular current affairs, not regular general knowledge.
जजमेंट राइटिंग अब चार स्टेट्स में है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, हट के है। If you are sitting for these states make provision for it at least thirty hours. Judgment writing में क्या है कि आपको जिस एरिया का law है, मतलब या तो सिविल सूट हुआ तो सीपीसी का नॉलेज, प्रोसीजरल एस्पेक्ट का नॉलेज, और अगर कोई उसमें सब्सटैंटिव एस्पेक्ट है कि ट्रांसफर प्रॉपर्टी क्वेश्चन में है या कॉन्ट्रैक्ट का इशू है, तो वो चीज़ आपको समझ के फिर सीपीसी को अप्लाई करके फिर आपको ये देखना है कि कैसे जजमेंट लिखना चाहिए, फ्रेमिंग ऑफ इश्यूज, पूरा स्ट्रक्चर क्या है जजमेंट का, एनालाइज कैसे करना है, लिखना कैसे। तो क्रिमिनल law में भी ये होता है, तो जजमेंट राइटिंग का ये इंपॉर्टेंट रहता है। Essay writing can be on social issues tested in tested in MP, और मेंस का भी लॉन्ग आंसर राइटिंग होता है तो वो अलग है, हर सब्जेक्ट पे होता है वो तो सिलेबस के जिस जिस सब्जेक्ट पे उन्होंने लिखा है कि मेंस का पेपर होगा उस सब्जेक्ट्स में आपको वैसे तैयारी करनी है। Reasoning and maths, okay, so this is something that you need to prepare separately again. Gujarat, West Bengal, Tamil Nadu, legal reasoning in West Bengal and Tamil Nadu.